आदर्स शिक्षन समिती बार्मेर द्वारा आदर्स विद्या मंदिर में पढ़ने वाले भाईया भाईनों का हार्देक श्वागात एवं अभिनंदन आज के इस वीडियो में अपन अध्यन करेंगे विश्य विज्यान प्रक्षा आठ अध्याय तो सुक्षम जीव मित्र एवं सत्रूप वीडियो का भाग है दो पिछले वीडियो में अपने अध्यन किया था सुक्षम जीवों के लाबकारी उप्योग उससे कुछ बिंदू रह गए वो भी अध्यन करेंगे साथ साथ में कुछ सुक्षम जीव होते हैं जो रोग वैदा करते हैं या हानिकार होते हैं उनके बारे में भी इस वीडियो के माध्यम से अध्यन करेंगे तो आज की वीडियो में शुरुगात करते हैं एक कुछी किरिया कलाप से जिसमें अपन समझेंगे किड़ अनकिरिया क्या है तो एक 500 ml का इक पीकर लेते हैं जिसमें तीन सोताई चार-पास घंटे के लिए गरम इस्तान पर डखन देकर रख देते हैं और उसके बाद बिलियन को सुंगते हैं तो अपने को पता लगता है कि यह गंद उसमें जो गंद आ रही है अलकॉल जैसी है जो चीनी के अलकॉल में परिवर्तन होने की कारण होती है तो यह प्रक्रि करिया किडवन कहलाती है किडवन की खोज सबसे पहले 1757 में लुई पाचर नामत वेज्ञानी ने की थी जो इसक्रीन में एक फोटो दिखाई देरा है तो जो किरिया क्लाब था उसमें चीनी का डाला था वेलकॉल में बदल गई है यह प्रक्रिया किडवन किरिया कहलाती है इससे दूसरा विंदू अगला विंदू का अज्यन करते हैं परति जेविक तथा एंटिबायोटिक और उसदियां बिमारों ने पर लेते हैं तो इसमें कुछ सुक्षम जीव होते हैं जो जिनसे कुछ उसदियां निर्मान होती है वो ऐंटिबायोटिक या परति जेविक उसदि कहते हैं जिनसे कुछ उसदियां विंदू को नश्ड कर देती हैं तता उसकी वर्दी को रोग देती है अपने शरीर के अंदर कुछ हनीकारक सुक्सम जीव जब शरीव में परवेश करलाती है, तो वो अंदर जाकर अपनी प्रजनान गिरिया करके खुद को वर्दी कराते हैं, तो इस वर्दी को अपने शरीर के अंदर परती जेविक होती है, एंटिवायोटिक, वो उससदी जो क पर नाम बोलता हूं जो स्क्रीम पर केरे अक्सरों से रग्णीन अक्सरों से लिकावाई, इस्टेटोमाइसीन, टेटरा, साइकलीन, एरिथोमाइसीन है, इसके अलावा बिन-बिन प्रकार की ओश्यदियां आपन बिमार होते हैं तो लेते हैं, और जिससे अपने शरीर के अंदर प्रोग प्रतिरोदक सब्टा बढ़ती है। सन 1929 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जिवानों रोगों से बचावेतु एक समर्दन परियोग करके अचानक उसने एक समर्दन तस्त्री पर गेरे रंकी फफुन्द के छोटे बीजानों देखे थे और उन्होंने पाया कि ये फफुन्द जिवानों के बर्दी को रोकते हैं। और उसके बाद में वो जिवानों फफुन्द द्वारा मारे गई। इस परकार की फफुन्द से पैनिसलीन बनाई गई। जो आज वरत्मान में पर्ति जेवी गोशत्दी के रूप में लेते हैं। और आजकल डोक्टर आपको बिमार होने पर अपने शरीर में पैनिसलीन का इंजेक्शन भी देते हैं। तो पर्ति जेवी गोशत्दी टेबलेट के रूप में या कैप्सूल के रूप में या इंजेक्शन के रूप में देते हैं जिसके अपने शरीर के अंदर रोग परति परेश्ट परकार के सुकसम जीवों का समर्थन करके पर्थी जीविक का सवर्धनिकिया जाता है जिने अनेक रोगों की शीकिस्टा म häuf लिये ज良ता हैं आज से सब्सक्रान के स्वर्धनिके पर्ति जीविक उसद्यों कारunt निर्मान या ऊत्पादन डया जाते हैं जिससे पर्ति जेविक मिलाए जाते हैं जिससे पर्ति जेविक आगे से आगे संसरन रोगा जा सकता है पर्ति जेविक का उपयोग कुछ पोदों के रोग नियंत्रन में भी करते हैं क्योंकि फसल में पोदों में बिन-बिन परकार की विमारियां हो जाती है उसमें भी पर्ति जेविक का उपयोग किया जाता है हेजा, छे, स्वेचर्ट, हेपेटाइटिस, या नहीं कि विमारियों की वैक्सिन या टीके द्वारा रोका जाता है, आज नहीं आपने देखा होगा कि अपने समाज में या उस्पिटल के मादे में कहीं चारट, टीका गरन का चारट देखा होगा, बिन-बिन प्रकार के करते हैं, ऐसा ही एक सेचक के टीकी की खोज की थी, 1789 में एडवर्ड जेनर ने सेचक के टीके की खोज की, सेचक भी एक बेंकर विमारी थी, उसके रोकताम के लिए भी एडवर्ड जेनर ने सबसे पहले 1789 में टीके की खोज की, आज वेसे कोरान अक्वाल के अंदर, कोरान होखो जाए तो इसका नींद्रन भी हो सकता है ऐसे परकार के पहले शेचक भी बपढ़ी फैलि थी उससे निवारण के लिए शेचक के ठीके की कोज करने पड़ी थी अज हो ठीकारीकरण सावित होगा थांर समय आपके बच्पन में आपको अनिक रोगों की रुक्षा है तो टीके लगाए होंगी, बच्चों को रोगों की शुरुक्षा के लिए आप से टीके निकट के अस्पताल में उपलत होते हैं, बच्चों को पोलियों से बचाव के लिए भी अपने टैलिविजन, समाचा, पत्रो प्लस पोलियों के दवा पिलाते हुए बच्चों को दिया जाने वाला वास्तों में एक टीका वैक्सीन है जिसके कारण उसका रोगों का निवारण किया जाता है जैसे ये अभियान प्लस पोलियों अभियान बहुत ज़्यादा सफल हुआ है शेचक के विरूद विस्व यापी अभियान चलाए गया था जिसके परिणाम सवरूप विस्व के अधिकांस भागों में शेचक का अगूलन हो गया तो ये भी बड़ी वैस्विक्प हमारी की त यूगों को कि अनुक चैनल के लिए किया जा सकता है आज अव्रटमान में खौराणा वाइरस को हराने के लिए विस सुधैश्षतर पर की को चल रहें यह दी खौश समें का जल्दी चे जल्दी खोज हो जाए तो इस रूँपका भी उन मुलन किया जा सकता है सुक्षम जीव में कुछ जीव ऐसे होते हैं जो बहुत ज्यादा हानीकारक प्रभाव करते हैं जिसके कारण ऐसे जीव हानीकारक होते हैं जो अमारे लिए एक सत्रू का काम करते हैं तो सुक्षम जीव अनेक प्रकार के होते हैं जिसमें कुछ हानीकारक भी है कुछ जीव, मनुष्य, जन्तुओं, पोधों में रोग उत्पन करते हैं और ऐसे जीव, हानी ही पहुचाते हैं ऐसे जीवों को हानी कारक सुक्सम जीव कहते हैं हानी कारक हमेशा हानी पहुचाते हैं इसलिए इसको रोग कारक भी कह सकते हैं रोग उत्पन करने वाले सुक्षम जीवों को रोग जनक या रोगानु कहते हैं, जो रोग पैदा करने वाले होते हैं, सुक्षम जीव रोगानु कहते हैं, कपड़ों पर से पक्के माध्यम से, चमड़े की वस्तुओं से संदुशित होकर एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक पहुंच जाते हैं, और वो एक रोग से दूसरे को रोगी बना देते हैं, मनुष्ये में रोग उत्पन करने वाले सुक्षम जीव, मनुष्ये को अंदर जो रोग पैदा करने वाले सुक्षम जीव होते हैं, वो हमेशा स्वांस द्वारा, व्यक्टी जब स्वांस लेता है, स्वांस के द्वारा शरीर में परवेश करता है, या व्यक्टी पानी पीता है, तो पेजल द्वारा, तरलपदार जो पीता है उसके साथ, या फिर भोजन द्वारा अपने शरीद में परवेश करता है यदि कोई संक्रमित व्यक्ति है रोगी व्यक्ति है उसमें कोई दूसरा व्यक्ति जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके संप्रक में आने से संचरन रोग हो जाता है जन्तु के सीधे संप्रक में आने पर भी रोग का संचरन हो सकता है जल, भोजन या काईग संप्रक द्वारा फेलते हैं एनी व्यक्ति एक दूसरे से इसपर्स हो जाए या साथ में भोजन करने से या एक पहले किसी का भोजन किया वा उसका जूटा भोजन करने से पानी पीने से या असपास में वायू में उसने जीवानों वायू मनल में छोड़ दिया दूसरे व्यक्ति उस वायू के आसपास में स्वास लेता तो वायू स्वास के मादिम से शरीप में प्रविश करते हैं इस प्रकार के रोग जो संप्रक से फैलते हैं उसको संचरणी ये रोग कहलाते हैं इस प्रकार के रोगों में कुछ उदारा हिजा, सामने सर्दी जुकाम, चिक्कन फॉक्स और छे रोग प्रमुख हैं, इदि किसी व्यक्ति को छे रोग न्टी भी है, उस व्यक्ति से का आज पास में समपर्ग में नहीं होना, चिक्कन फॉक्स जैसे को सामने अपन अस्वडा करते हैं, यह दि किसी व्यक्ति को यह रोग हो गया है, तो उसके आज पास उनके कपड़े, उनके बारतन या उसके आज सरीर इस परस नहीं करना चाहिए, तो यह इस परकार के संच्रणी रोग जो होते हैं, एक रोग से दूसरे रोग में फैलते हैं, अब बात करते हैं कि यह जो सुक्सम जीव होते हैं, यह वहाख भी होते हैं, वहाख कार्थ है कि एक से दूसरे इंपहलाना, एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक ले जाना, वहाख रोग को ले जाना हो, तो उसे रोग वहाख कहीं, ऐसे सुक्सम जीव या जन्तु या कीट, जो रोग को आगे से आगे फेलाना का काम करते हैं उन्हें रोग वहाग कहते हैं अब आपने देखा होगा आज पास में कभी आज पास की सेत्र में पानी गंदा या फिर आस पास में जहरना या पानी इकटा होता है तो आपने देखा कभी-कभी मलेरिया वह जादा फैल जाता है तो मलेरियों को फैलाने का कोई वहाख है कोई मलेरिया रोग एक व्यक्ति से इस पर सोने से नहीं फैलता है उसको रोग को कोई ले जाने का काम भी करता है वह वहाख केलाता है तो यहां प्रशन नोट कर लें मलेरिया परजीवी का वहाख कोन है मादा आनाप्लीज मच्छर जो प्लाजमोडियम मलेरिया परजीवी का वहाख है इसक्रीन पर आपको देखो चित्र बनाया हुआ है देखिए इसको चित्र सोज्यान से देखना यह सरप्रकार का मच्छर है यह मादा आनाप्लीज मच्छर ह सामाने कई प्रकार के मच्छर जब रात को सोते हैं तो काट लेते हैं तो मलीरिया नहीं होता है लेकिन किसी रोगी व्यक्ति से मादा अनाफलेज मच्छर काट कर किसी स्वस्थ व्यक्ति को मादा अनाफलेज मच्छर काट ले तो जो रोगी व्यक्ति मलेरिया का था उसके जो प्लाजमोडियम थे वो इस मच्छर के खून सूचने से इसके सरीर में आ गया था ये वहाग का काम गरके किसी स्वस्थ व्यक्ति को जब काटता है तो उसके सरीर के रेक्ट में ये प्लाजमोडियम छोड़ देता है और वो प्लाजमोडियम से उसके सरीर में जाने पर उस व्यक्ति के सरीर में मलेडिया परजी भी पहुंच जाता है इसी प्रकार डेंगूर ह होगा अपने सजबाइब का बुखा राता है और यह मलेरिया से भी खतर ना तो मादा मादा एडीश मच्छर जो है वह वाइरस का वाख है मलेरियों को फैलने से रोकने एवं बचा यदि अपने आसपास के जतर में मलेरिया रोक ज़्यादा फैल गया है तो क्या करें उसका नियंतर्ण कैसी कर सकते हैं उसका बचा क्या करें उसका इलाज किस तरह से संभव है अलंगी इसका इलाज सामाने इंजिक्षन दवयां टेबलेट के माद्यम से उस्पीटल में संभव है उससे दित्य उखाने से संभव है लेकिन ये मलेरिया ज़्यादा अपने आसपास में शेतर में फैलने से रोक जाए तो इसके लिए अपन क्या पहले से उपाय कर सकते हैं तो अपने घरों के आसपास पानी को रुकने नहीं देना चाहिए तो देखो अपने आसपास में घरों के पानी जो है वो निकासी के लिए नालियां बनी हुई है नालियां कई रुके नहीं नालियों के आसपास कई खड़ा नहीं हो जाए सड़क पर खड़े नहीं हो तो इ लपन नहीं है दिले गंदगी में कीचड़ मच्छर पैदा हो जाते हैं तो इस मच्छर पैदा होने से रुप जाएगा तो मलीरिया पहलना भी संभू नहीं है जब बरसाद की दिनों में होते हैं तो अपने कोई कूड़ा दान या ऐसा कच्रा जो अपने अनूपयोगी होता है जैसे कूलर खराब हो गया है तो अपने सत पर डाल देते हैं या घर में किसी कॉर्णर में पड़ा है तायर है फूलदानी है या बिन-बिन प्रकार के किस बर कर लिक अपने आसपास के शितर में कहीं पानी बिक्तर हो रहा है तो उस पानी की ऊपरी चतर पर तो इसका भी नियंत्रन इस तरह से बिट्टी का तेल का सिटका उकरके उसकी साथ पर मिट्टी या ओइल कडाल दें तो भी उसका प्रजन नहीं हो पाएगा अब अपने कर सकते हैं तो अपने जो सामाने मचर घारत हैं सैंहें मचर के समयं शायाद मचर नहीं प्रजनादल को रोगने के लिए ढलवें किसी भी इस्तान पर इककत्र नहीं होड़े देना चाहिए ताकि मच्छर जो प्रजनन करके अधिक संक्या मान देने कर आगे सागे बढ़ते जाएं गरों की खिड़कियों में जाली का उपयोग करना चाहिए जिसे कार्ण मच्छर बार से अंदर घर में परवेश नहीं करें समय समय पर घरों और आसपास के इस्तानों प सरकारी होस्पीटल के मद्यम से कुनेन की दवय मिलती है जो शावान है मच्छर जब ज्यादा फैलते हैं तो उसको लेना साम को और दूद पी लेने जिससे भी मलेरिया करोपता हम संभव है आज की वीडियो को मद्यम से कुछ द्यन किया है आपने उसका कुछ करेकारे दे रहा हूं जिसको अपने लिखित कारेगरूप में करना है फैरकोपी में अब्यास्पोस्थेगा में किण्वन किसी कहते है किणवन कीखोज घिसने की सेच्चक के टिके की खोज किसने की मलेरिया रोग वहा का नाम क्या है ये इस वीडियो के माधर में से सब अंदर आ रखे हैं आप इसका अध्यन करें आज के वीडियो में इतना ही धन्यवाद